नमस्ते मैं वैशाली मोर अबाउट हेल्ट में आपका दिल से स्वागत करती हूँ आज हम जानेंगे मसालों की रानी कहलाने वाली हरी इलाईची के कई प्रकार के गुन तो लगभग हर भारती यरोसोई में मिलने वाली हरी इलाईची का इस्तमाल हम चाय और खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए करते हैं और सेहत की कई समस्या को दूर करने के लिए भी करते हैं इलाईची शरील को कई रोगों से बचाती है उसमें विटामिन सी मवजूद है मिनरल्स है आयर्न, कैल्शियम, पोट्याशियम और मैगनीशियम जैसे पोशक तत्व मवजूद है इतना ही नहीं एंटि ओक्सिडन्ट और डायूरेटिक गूर मवजूद है जो बढ़ते वजन से लेकर ब्लड प्रेशर तक कंट्रोल करने में काम करती है आये जानते हैं हरी इलाइची का सेवन करने से शरीर को मिनने वाले फाइदे क्या है पहला फाइदा देखेंगे मू में दुरगंद आना कई लोग परिशन रहते हैं मू में बास आता है इलाइची आपको चबाकर खाने से मू में आने वाली बद्बू दुर हो जाती है इसमें अवशदिय गून मवजूद है दूसरा रोग प्रतिरोदक्षमता मजबुध हो जाती है आपको इलाइची को भून कर इसके साथ शहत का सेवन करने से रोगप्रतिरोधक्षम्ता मजबुत बन जाती है वो फाइदेमन भहुत रहता है इलाईची तीसरा, लंग्स के लिए अच्छी है जो हमारे फेपडे हर रोज अच्छा रखती है हर रोज आपको छोटी इलाईची का सेवन करना है तो फेपडे अच्छे रहेंगे फेपडे में बलड सर्कुलेशन अच्छा तरह से काम करेगा हेल्थ लाईची की रिपोर्ट के अनुसार छोटी इलाईची खाने से हार्ट प्राब्लम की समस्या दूर हो जाती है चौथा खासी जुकाम के लिए फाइदे मन रहती है जिन लोगों को अस्तमा, खासी, जुकाम जैसी परेशानी रहती है न उन्हें छोटी इलाईची का सेवन करने का सलाह दी जाती है पाचवा वजन घटाने में मदद गार है हरी इलाईची कई ऐसे तत्व है, पउशक तत्व है, मवजूद उसमें तो तेजी से वजन घटाने में मदद करती है इलाईची को उबालकर आपको रोज सुब उसका पानी पीने से पाचन क्रिया ठीक रह जाती है और वजन भी तेजी से कम हो जाता है चटा फाइदा, कब्ज की परेशानी अब अगर आपको कब्ज की समस्या रहती है तो पानी में हरी इलाईची को पका कर उसका पानी पी सकते हो उससे क्या होगा एसलिटी नहीं हो जाएगी उसको राहत मिल जाती है सात्वा फाइदा, गले की खराश बदलते मोसम में गले की समस्या रहती है न आप छोटी इलाईची का सेवन करना है आपको तो खराश और दर्द दूर हो जाएगा आटवा फाइदा, बलड प्रेशर हर दीन दो से तीन बार इलाईची का सेवन करना है उससे क्या होगा, अपका रप्त चाप नॉर्मल हो जाएगा और घबराण जैसी समस्या भी दूर हो जाएगी नववा फाइदा, पाचन क्रिया अच्छी बन जाती है पाचन क्रिया को मेंटेन बनाए रखने के लिए आपको फाइबर युक्त खाध्य पदार्तों का सेवन करना है इसके अलावा भी हरी इलाईची और शेहत का एक साथ सेवन करना है तो पाचन क्रिया अच्छी बन जाती है आपको भोजन के बाद एक हरी इलाईची खाने से आपका पाचन शक्ती मजबुत बन जाएगा नीन आने की समस्या कई सारे लोगों को हो जाती है उसको सत्ताती है तो आप हरी इलाईची का सेवन राज सोते समय आपको करना है खाना है उसके बाद गुनगुने पानी का सेवन करना है कुछ दिनों में इस परेशानी से आपको राहत मिल जाएगी दसवा फाइदा सेक्स लाइप बढ़ जाती है तो इलाईची का हर एक दिन में सेवन करना है आपको ऐसा टॉनिक है टॉनिक के रूप में काम करती है शरील को ताकत प्रदान करती है ग्यारावा फाइदा छाले दूर हो जाएगे मुग में दर्दनक छालों का तकलिप रहती है तो आपको इलाईची को पीस कर उसमें पीसी हुई मिश्री मिलाकर मुँ में रखना है बहुत लाब मिलेगा बारावा फाइदा हिचकी दूर हो जाएगे अचानक से अगर आपको हिचकी आने लगे और बंद ही न हो जाए इसका इलाज क्या है इलाईची एक इलाईची को मुँ में रखकर आपको दीरे दीरे चबाकर रखना है बंद हो जाएगी तो आपको वीडियो समझ में आया ही होगा ना हरी इलाईची स्वाद बढ़ाती है भोजन में भी आपको इस्तमाल करना है अच्छी तरह से आपको इसका सेवन करने से सेहत भी अच्छा रहे जाएगा आपके कुछ सवाल होंगे तो मुझे कमेंट करना और वीडियो को लाइक शेर सब्सक्राइब करते रहना धन्यवाद